जब घर में न्यू बेबी की किलकारियाँ गूंजती है तो पूरा घर खुशियों से भर जाता है। जब बच्चा इस दुनिया में आता है तो उसे स्टार्टिंग में इस दुनिया के साथ तालमेल बिठाने में थोड़ा टाइम लगता है, बट धीरे धीरे बच्चा इस दुनिया के साथ तालमेल बिठाना शुरू कर देता है और उसकी ग्रोथ एंड development होना स्टार्ट हो जाती है। धीरे धीरे उसके हाथ पैर सब चलना एक साथ स्टार्ट हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं 1 महीने के बच्चे के वज़न और उसकी हाइट के बारे में। अगर आपका बेबी गर्ल है तो उसका जो 1 महीने के बेबी गर्ल का जो वेट होता है वो होता है 3.5 केजी से लेकर 4.9 केजी तक। वहीं अगर आपकी बेबी बॉय है तो उसका सामान्य जो वेट होता है वो होता है 3.7 केजी से लेकर 5.3 केजी के बीच में। हर माता-पिता को इस बात का ज़रूर ध्यान रखना होता है कि शिशु का वज़न इस बात पर निर्भर करता है कि उसका जन्म के समय जो वज़न क्या था। इसलिए यह नहीं सोचना कि शिशु इतने माह का हो गया अभी इसका वेट इतना ही है। जैसे जैसे शिशु का development होता रहता है उसका वज़न भी कंटिन्यूशन में बढ़ता जाता है। अब हम बात करेंगे 1 महीने के शिशु के विकास के बारे में। तो इसमें सबसे पहले हम जानेंगे उसके मस्तिष्क के विकास के बारे में। तो मस्तिष्क के विकास में सबसे पहली चीज़ आती है 1 महीने के बच्चे के लिए भूख की समझ। शुरुआत के कुछ दिन में क्या होता है, बच्चों को अपनी भूख का पता नहीं चलता है। बच्चे को आप जितना दूध पिला रहे होते हो वो उतना दूध पीता जाता है, बट जैसे जैसे वो बड़ा होने लगता है, 1 महीने का होता है, उसको अपनी भूख के बारे में पता चलना स्टार्ट हो जाता है। उसका एक फीडिंग का टाइम भी फिक्स हो जाता है। जब आप उस टाइम पे बच्चे को फीड नहीं कराओगे तो आप देखोगे कि आपका बच्चा रोना स्टार्ट कर देता है। 1 महीने के बच्चे का जो फीडिंग का एक शेड्यूल बन जाता है एंड उस टाइम पर उसको भूख लगना स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट चेंज जो आप अपने बेबी में देखोगी वो ये है कि अब बच्चे को स्वाद की पहचान हो जाती है। अब आप सोचोगे 1 महीने का बच्चा है उसे स्वाद की पहचान कैसे होगी, वो तो ओनली सिर्फ मिल्क ही लेता है। जी हाँ, अब बच्चे को क्या होता है कि अगर माँ कुछ ऐसा खा लेती जैसे वो चटपटा है, मीठा है, तो बच्चे का रिएक्शन जब वो मिल्क ले रहा होता है तो उस टाइम पे उसका रिएक्शन उसी टाइप का होता है। तो हाँ, अब बच्चा माँ के दूध को पहचानने लग जाता है, उसका टेस्ट का आइडिया लगने लग जाता है कि मीठा है या फिर नमकीन है, किस टाइप का मिल्क है। नेक्स्ट चेंज जो आपको अपने बेबी में दिखाई देंगी वो ये है कि अब बच्चा चीज़ को वह गंध का एहसास, यानी कि बच्चे को जो माँ की स्मेल होती है उसका एहसास होना स्टार्ट हो जाता है। वो पहचानता है स्मेल से, वो बता सकता है कि ये उसकी माँ है या फिर नहीं। नेक्स्ट चेंज जो बच्चे में होता है वो ये होता है कि अब बच्चा चेहरे या वस्तु को पहचानना स्टार्ट कर देता है। अब उसका ब्रेन का development हो रहा होता है तो धीरे धीरे वो चीज़ों को पहचानने लगता है, स्पेशली अपनी माँ को वो पहचानना शुरू कर देता है। अब हम बात करेंगे फिजिकल development की। फिजिकल development की बात की जाए तो सबसे पहले बात आती है सिर का पीछे जाना, यानी कि नेक बैलेंस। अभी तक बच्चा इतना विकसित नहीं होता है कि वो अपने हेड को कंट्रोल कर सके।
अभी बच्चा अपने सिर को नहीं संभाल पाता है। जब भी आप बच्चे को गोद में लेते हैं तो उसे सहारे की ज़रूरत होती है। अगर आप बच्चे को सहारा नहीं देते तो उसका सिर झटके के साथ पीछे की ओर चला जाता है। इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इसका मतलब ये होता है कि बच्चे का विकास अभी अच्छे से हो रहा है। एंड आने वाले टाइम में बच्चा अपने सिर को बैलेंस बनाना यानी कि नेक को कंट्रोल करना सीख जाएगा। नेक्स्ट चेंजेज आप अपने बेबी में देखोगे वो ये है कि मुट्ठी पकड़ना स्टार्ट कर देता है। हाँ, अब आप अपने बेबी की हथेली में कोई चीज़ या फिर अपनी उंगली रखोगे तो वो उसे कसकर पकड़ने की कोशिश करेगा। नेक्स्ट डेवलपमेंट जो आपको बच्चों में दिखाई देगा वो ये है कि अब वो स्पर्श करना स्टार्ट कर देता है। जी हाँ, वो अब अपने आप को स्पर्श करना स्टार्ट कर देता है। वो अपने फेस को या फिर अपने हाथों को, अपने आइज को टच करना स्टार्ट कर देता है। नेक्स्ट फिजिकल चेंजेस जो आपको अपने बेबी में दिखाई देंगी वो ये है कि अब बच्चों की अंगों में हरकत होना भी स्टार्ट हो जाता है। जी हाँ, अब बच्चा अपने शरीर को के जो अंग होते हैं उन्हें धीरे धीरे हिलाना स्टार्ट कर देता है। स्टार्टिंग में बच्चा क्या होता है, एक जगह पे लेटा रहता है, ना उसके हाथ हिलते हैं ना पैर हिलते हैं, बट धीरे धीरे बच्चों का हाथों का पैरों का मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि 1 महीने के बच्चे को कितने दूध की आवश्यकता होती है। शुरुआत में क्या होता है, बच्चे का जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो बहुत वीक होता है और छोटा होता है, तो स्टार्टिंग में बच्चा बहुत कम दूध पीता है। जैसे कि आपका बेबी स्टार्टिंग में 30 टू 60 एम एल दूध ही पीता है, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है, 1 माह के होता जाता है, उसके पेट का आकार भी थोड़ा बढ़ने लगता है। अब भी आपका बेबी हर 2-4 घंटे में कम से कम 90 से 120 एम एल तक दूध पी सकता है। इस तरह वह दिन भर में करीब 900 एम एल दूध पी सकता है। अब हम बात कर रहे हैं फार्मूला मिल्क की, तो आप ट्राई कीजिए जितना हो सकता है आप अपने बेबी को अपना ही दूध पिलाएं। बट कभी-कभी क्या होता है कि हमें दूध कम आता है या फिर नहीं आ रहा होता है, ऐसे में हमें फार्मूला मिल्क की भी ज़रूरत पड़ जाती है। तो आप ट्राई कीजिए कम से कम 3 हफ्ते तक आप अपने बेबी को अपना दूध दें। और अगर आप अपने बेबी को फार्मूला मिल्क दे रहे हैं तो 110 एम एल से ज़्यादा ना दें और हर बार 4 घंटे का अंतराल आप ज़रूर रखें। जब भी आप बेबी को फार्मूला फीड करवा रहे हो तो एटलीस्ट 4 आवर्स का गैप होना चाहिए नेक्स्ट जो मिल्क आप उसे दे रहे हो उसके बीच में। अगर हम बात करें कि 1 महीने के बच्चे को कितनी नींद की आवश्यकता होती है, तो मैं आप लोगों को ये बोलना चाहूँगी, शिशु के जन्म के बाद उसका कोई भी टाइम टेबल नहीं होता। जब तक वो छोटा होता है उसका को-, कोई टाइम फिक्स नहीं होता वो कितने घंटे सोएगा। वैसे वो 24 घंटे में करीब 16 घंटे सोता है। इतना छोटा बच्चा होता है कि उसको ये भी आइडिया नहीं होता कि कब दिन है कब रात है। वह दिन में 4-5 बार सोता है और हर बार जो सोने का टाइम होता है ना उसका वो 1 से 2 घंटे का हो सकता है। इस, इसी तरह वह रात को भी करीब 8 घंटे सोता है, लेकिन बीच-बीच में उठता भी है, जगता रहता है, नींद खराब होती रहती है। अब हम बात करेंगे कि 1 महीने के शिशु के विकास के बारे में माता-पिता को कब टेंशन लेनी चाहिए।
पहली टेंशन हमें तब लेनी चाहिए जब हमारा बेबी अच्छे से दूध नहीं पी रहा होता है, तब हमें डॉक्टर से एक बार कंसर्न करना चाहिए, पता करना चाहिए कि हमारा बेबी ठीक से दूध क्यों नहीं पी रहा है। इन चीज़ आपको नोटिस करने की अगर आपका बच्चा आसपास पड़ी चीज़ों को हिलाने पर, उसके सामने लाने पर भी उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहा है तो भी एक टेंशन का सब्जेक्ट हो सकता है। थर्ड चीज़ जिसको आपको देखना है कि अगर आप अपने बेबी की आंखों के सामने कोई रोशनी लाते हो तो वो उसकी पलकें झपकती है नहीं झपकती। फोर्थ चीज़ चीज़ आप देखोगे कि आपका बेबी आवाज़ पर रिएक्ट करता है या नहीं करता है। अगर आपके शिशु के शरीर पर मांसपेशियों में सूजन हो या आपको लग रहा है कि वो हाथ पे नहीं हिला रहा, ऐसे केस में आपको डॉक्टर से एक बार कंसर्न ज़रूर करना चाहिए। ये सारे पॉइंट मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं, वो सारे पॉइंट ऐसे हैं कि 1 महीने का बच्चा करना स्टार्ट कर देता है। अगर आपको लगता है कि आपका बेबी अभी तक नहीं कर रहा है, आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसर्न कीजिए, क्योंकि 1 महीने के बेबी के अंदर ये सारे चेंजेज आपको दिखने को मिल जाएंगे।